हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। और जो नए व्यूअर्स हैं जिन्होंने आज ही चैनल पे विज़िट किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और don't forget to like और शेयर ऑल्सो। तो आज का टॉपिक है हमारा अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ Teaching, और इससे पहले हम मेमोरी लेवल ऑफ Teaching की, अ, टॉपिक को तीन वीडियोस में कंप्लीट कर चुके हैं, जो आप देख सकते हैं उनको। तो अब बात आती है अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ Teaching की, जैसे शॉर्ट में यू एल टी भी बोलते हैं। तो अंडरस्टैंडिंग का मतलब क्या होता है? सोच समझ से जब आप किसी भी चीज़ को समझ जाते हैं, ठीक है। The the teaching at the understanding level is a higher quality than the memory level of Teaching, क्योंकि मेमोरी लेवल में कोई भी चीज़ जो स्टूडेंट था वो कैसे याद कर रहा था, वो रट के, ठीक है। लेकिन जब अंडरस्टैंडिंग की बात करते हैं तो यहाँ पे समझना इंपॉर्टेंट हो जाता है। Teacher tries to present his instructions at the understanding level, makes the situation understand the generalize and principles and facts. Teacher problems को, सिचुएशन को समझाती है बच्चों को कि वो उसे समझ सके, as well as tries to provide more and more opportunities to develop their intellectual level of and behavior of the pupil. Memory level में क्या था? मेमोरी लेवल में टीचर सेंटर्ड था, जो टीचर थी वो मेन थी, टीचर एक्टिव थी। लेकिन यहाँ पे क्या, अंडरस्टैंडिंग लेवल में स्टूडेंट एक्टिव होते हैं, टीचर उन्हें गाइड करती है। अगर अब हम बात करेंगे elements of understanding level, understanding में यही होता है जब कोई चीज़ सोच समझ के की जाती है तो वो सारी चीज़ इसके अंदर आ जाती है। In the understanding level of Teaching, the mental level, mental development of learner abilities of the students are developed. Here students become capable to think. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, student become capable to think, present things. अब प्रेजेंट थिंग्स का मतलब है कि क्वेश्चन को, प्रॉब्लम को सॉल्व करना। Logically thinking develop and analyse the problem, solve the problem, draw inferences. They are able to evaluate the relationship between the principles and facts. Because जब अंडरस्टैंडिंग लेवल बन जाता है किसी भी चीज़ को लेकर, तो आप वहाँ पे चाहे डिफ्रेंशिएट करा लो, चाहे एलाबोरेट करा लो, चाहे कंपेयर करा लो, चाहे ड्रॉ करा लो, student will be able to do all the Teaching के कौन से एलिमेंट्स होते हैं। अब आप सोचेंगे कि क्या ये एलिमेंट्स, क्या इनके नोट्स बनाना इंपॉर्टेंट है। देखिए, अपनी अंडरस्टैंडिंग को रखना है, क्योंकि ये जो भी हम टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ रहे हैं वो कहाँ आता है? सी टेट में आता है, यूपी टेट में आता है, जो स्टेट टेट्स होते हैं उसमें आता है, और जो आपके टीचिंग एग्जाम्स होते हैं उसमें आता है, आपका नेट सेट के पेपर में भी आता है, पेपर वन में आता है। आपका टीचिंग एप्टीट्यूड है, सिलेबस आप देख लीजिए। अगर आप मास्टर स्टूडेंट्स हो और आप नेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहाँ से भी ये टॉपिक कवर होता है। आपका T G T, P G T, P R T, जितने भी टीचिंग के एग्जाम्स होते हैं सब में टीचिंग एप्टीट्यूड आता ही आता है। तो ये हर एक लेवल के स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है। अब आप बोलते हो कि क्या ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है?
देखिए, अगर आप मास्टर्स कर रहे हैं, एमए कर रहे हैं, तो ये टॉपिक प्रेजेंटली आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि मास्टर्स के बाद आपको नेट क्वालिफाई करना है, आपको हायर लेवल पे पढ़ाना है, तो Teaching एप्टीट्यूड आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसा कोई भी एग्ज़ाम नहीं है टीचिंग का जहाँ पे Teaching एप्टीट्यूड नहीं आता। ठीक है, तो अब अगर हम इसके ऑब्जेक्टिव्स की बात करें, और जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं वो ऑब्जेक्टिव बेस्ड होते हैं, तो आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होना ज़रूरी है। वहाँ पे रट्टा तो जाता नहीं है, ना ही आपको एक पेज दे देंगे कि आप लिखिए। मैक्सिमम क्या होता है, आप नेट का पेपर देखते हैं, पेपर वन वहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आते हैं, पेपर टू में भी ऑब्जेक्टिव टाइप आता है, पर पेपर टू सब्जेक्टिव हो जाता है, लाइक सिर्फ इंग्लिश से रिलेटेड आएगा, इंग्लिश की novel, non fiction, poetry, drama etcetera etcetera. लेकिन जो पेपर वन है वो जनरल होता है सबके लिए, चाहे आप नेट क्वालिफाई करें पॉलिटी से, हिस्ट्री से, मैथ से, साइंस से, किसी से भी करें, पर पेपर वन आपका जनरल होता है। और ये पेपर वन का एक सब्जेक्ट है Teaching एप्टीट्यूड। ये आपका सी टेट में भी आता है, टेट में भी आता है, यूपी टेट में भी आता है, जितने भी टीचिंग एग्जाम है सब में इंपॉर्टेंट है। अलग अलग ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। ब्लूम टेक्सोनॉमी लेसन प्लान बनाने का एक तरीका उन्होंने दिया था कि किस तरीके से होना चाहिए। तो इसी के अंदर दो चीज़ें हैं, अंडरस्टैंडिंग ऑब्जेक्टिव्स और एप्लीकेशन ऑब्जेक्टिव। अंडरस्टैंडिंग ऑब्जेक्टिव्स में क्या क्या आ जाता है? It is understanding instruct message by the means of interpreting, exemplified, classified, comparing, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं अंडरस्टैंडिंग में। एप्लीकेशन में क्या आता है कि किसी चीज़ को आप अप्लाई कर रहे हैं, जैसे कि रूल्स को अप्लाई कर रहे हैं प्रैक्टिकल लाइफ में। सपोज़ आपने प्रॉफिट एंड लॉस सीख लिया, सीख लिया, आपको समझ में आ गया, वो आपका अंडरस्टैंडिंग ऑब्जेक्टिव में आ गया। आप उसे अप्लाई कर रहे हैं, आप शॉपिंग करने जाते हैं, वहाँ पे आपको जो शॉपकीपर है वो बोलता है कि मैडम इसके ऊपर, ये सर इसके ऊपर आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। तो आप उस एक्चुअल प्राइस से, उस एमआरपी से टेन परसेंट डिस्काउंट, मतलब कि टेन परसेंट का जो आपको प्रॉफिट, जो डिस्काउंट हो रहा है उसको सेपरेट करके आप उसको डिडक्ट कर सकें, ये कैपेबिलिटी अगर आप में है तो इसका मतलब क्या है कि आपने जो प्रॉफिट लॉस का चैप्टर क्लासरूम में समझा उसको आप अप्लाई कर रहे हैं, राइट। ये तो सिर्फ मैंने प्रॉफिट लॉस का एक बहुत कॉमन सा एग्जांपल दिया है, क्योंकि शॉपिंग सभी करते हैं, चाहे वो मेल हो, फीमेल हो, बॉय गर्ल सभी करते हैं, तो ये चीज़ें कंसेप्ट क्लियर करने के लिए दे रही हूँ मैं examples. The content also include the application of the principle generalization due to the real life of situation. Elements की बात करें तो दूसरा एलिमेंट क्या है, nature of सब्जेक्ट मैटर, कि किस तरीके का सब्जेक्ट मैटर है, क्या वो अंडरस्टैंडिंग पे ही पूरा बेस्ड है, क्या उसको सॉल्व करना पड़ेगा, क्या वो मैथमेटिक्स है, क्या वो इंग्लिश के रूल्स हैं, तो इस तरीके से रिलेट करता है। Next one is teaching methods. Methods use, methods का मतलब होता है कि कौन से मेथड का यूज़ किया गया है। For achieving objectives और अंडरस्टैंडिंग, कॉम्प्रिहेंशन एंड एप्लीकेशन, कुछ मेथड्स यहाँ पे होते हैं, जैसे कि lecture method, lecture cum demonstration method, discussion method, inductive deductive method, exemplification method. ये किस लेवल पे यूज़ होते हैं? ये हायर लेवल पे यूज़ होते हैं, इसीलिए हायर लेवल पे यूज़ होते हैं और ये अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ टीचिंग के अंदर आते हैं, जो इम्पोर्टेंट मेथड्स होते हैं। लेक्चर मेथड होता है, शॉर्ट में बता दूं, जैसे आप देखते हैं कॉलेज में टीचर्स आते हैं पोडियम पे खड़े होके सिर्फ ऑरली एक्सप्लेन कर रहे हैं, that is all called lecture method. Lecture cum demonstration, ये आप मैथमेटिक्स से या साइंस या इंग्लिश में भी होता है कभी-कभी कि अगर एक्टिव टीचर होता है तो वो क्या करता है कि पोडियम पे वो प्रेजेंट भी कर रहे हैं, साइड बाय साइड उन्होंने कुछ प्रोजेक्टर सेट कर दिया है और पीछे से कुछ दिखा भी रहे हैं और पढ़ा भी रहे हैं। स्पेशली दिल्ली यूनिवर्सिटी में तो बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि टीचर पढ़ा भी रहे हैं और वहाँ पे कुछ पिक्चराइजेशन से कुछ दिखा रहे हैं जो दिखाने की चीज़ है। लाइक अगर आ, दिखाया जा रहा है कि कॉलोनाइजेशन क्या था, कैसे था, कैसे नहीं था, या फिर किसी दलित नोवेल को डिस्क्राइब कर रहे हैं तो दलितों की सिचुएशन वहाँ पे प्रोजेक्टर्स पे दिखाई दे रही है, जिसकी एक ऑटोबायोग्राफी है करक्कू जो कि बामा ने लिखा हुआ है, वो दलित कम्युनिटी से है। तो ऐसी कुछ चीज़ें होती हैं जो बच्चों को समझाने के लिए टीचर प्रोजेक्टर्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो वो होता है लेक्चर कम डेमोन्स्ट्रेशन मेथड कि वहाँ पे लेक्चर कम होता है और दिखाया ज़्यादा जाता है, ठीक है। दोनों चीज़ें एक साथ मिक्स होती है तो उस मेथड को बोलते हैं। मेमोरी लेवल में क्या था कि वहाँ बच्चे इंगेज नहीं थे, लेकिन यहाँ पे क्या है, बच्चे बहुत ज़्यादा इंगेजिंग होते हैं। टीचर एक ऐसा इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है बच्चों को कि वो क्या करते हैं, क्वेश्चन पूछते हैं और साइड बाय साइड जो उनका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है वो बहुत अच्छा चलता है। हमने देखा था मेमोरी लेवल ऑफ टीचिंग में जो मोटिवेशन का लेवल था वो कम था, ठीक है, लेकिन अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ टीचिंग में क्या है मैम, जो मोटिवेशन का लेवल है वो बहुत होता है, क्योंकि टीचर क्या करता है, बच्चों को इनकरेज करता है, good, very good, this and that. तो इससे क्या होता है, अगर मोटिवेट है बच्चा तो क्या होगा, वो किसी भी काम को बहुत इफेक्टिव तरीके से करता है। नेक्स्ट है टीचिंग इक्विपमेंट। टीचिंग इक्विपमेंट में क्या क्या आता आता है, models, charts, flash card and pictures. किसी भी चीज़ को, अच्छा टीचिंग इक्विपमेंट यूज़ क्यों करते हैं? अपनी टीचिंग को इफ़ेक्टिव और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए एक टीचर, एक अच्छा टीचर, एक आइडियल टीचर टीचिंग एड्स का यूज़ करता है या फिर टीचिंग इक्विपमेंट आप इसे बोल सकते हैं, जो कि आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल का एक क्या है, एलिमेंट है। नेक्स्ट है इवेल्युएशन। इवेल्युएशन होता है टूल्स एंड डिवाइसेस कि आपने कुछ पढ़ा दिया, ठीक है, एज अ टीचर आपने कुछ पढ़ा दिया, अब आप इवेल्युएट भी तो करेंगे कि क्या वो बच्चों को समझ में आया कि नहीं आया। इसीलिए स्कूल्स में, कॉलेजेस में टेस्ट होते हैं, कॉलेजेस में भी इंटरनल्स होते हैं, राइट। फाइनल एग्जाम्स तो होते ही होते हैं सेमेस्टर वाइज, लेकिन इंटरनल्स भी होते हैं जो कि आपके फाइव टेन मार्क्स जो भी होता होगा, यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी डिफर करता है, ठीक है, तो वो इंटरनल्स भी होते हैं। अगर मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करूँ तो यहाँ ट्वेंटी मार्क्स का इंटरनल होता है और उसी इंटरनल के अंदर ही ट्वेंटी मार्क्स में ही असाइनमेंट भी इंक्लूड कर देते हैं और एक छोटा सा टेस्ट भी लेते हैं, वो उसी दोनों को कंबाइन करके ट्वेंटी मार्क्स का इंटरनल होता है, फाइव मार्क्स अटेंडेंस के मिलते हैं पर सब्जेक्ट।
चलिए अब बात करते हैं रोल of teacher कि टीचर का रोल क्या होता है। Person for responsible for presenting lesson and teaching material. Teacher makes sure that people understand the content of making interesting for them. अब एक टीचर की सबसे बड़ी ड्यूटी क्या होती है कि जो वो पढ़ा रहा है उसके बच्चों को वो समझ में आए, बिकॉज कोई मीनिंग नहीं है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का जब तक स्टूडेंट्स को चीज़ें समझ में नहीं आ रही। जब आप ये टॉपिक पढ़ते हैं, जब भी आप टीचिंग एप्टीट्यूड की क्लास ले रहे हैं, आप अपने आप को एक टीचर की तरह देख रखेंगे, एक स्टूडेंट नहीं है। अगर आप एक टीचिंग एप्टीट्यूड की क्लास ले रहे हैं तो आपको एक टीचर की तरह एटीट्यूड डेवलप करना है, क्योंकि एग्ज़ाम्स में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वहाँ पे भी आपको आंसर एक टीचर बन के ही सोच के आंसर्स देने हैं, वहाँ पे आपको एक स्टूडेंट की तरह आंसर नहीं देना है। ठीक है, तो एक टीचर का रोल होता है कि सब्जेक्ट को इतना इंटरेस्टिंग बनाओ कि बच्चा तुम्हारी क्लास में आना चाहे, तुम्हारी क्लास में पढ़ना चाहे, तुम्हारी क्लास में बैठना चाहे। रोल of learner, learner का रोल क्या होता है इसके अंदर? So passive like the memory level of learning, the learner has to work hard at this level. Comparison to memory level of learning, the learner at the level of secondary can take the initiative to know further about the content. Both the teacher and the learner interact with the framework set by the teacher and obtain the objective designed by the level of teaching. कि टीचर और student they both play equal role. एक टीचर कोशिश करता है जहाँ समझाने की कंटेंट को बहुत अच्छे तरीके से, वहीं पे जो एक स्टूडेंट है वो क्या करता है, वो भी अपनी टीचर के साथ इंटरेक्ट करता है और उन ऑब्जेक्टिव्स को सक्सेसफुल करने के लिए काम करता है, हार्डवर्क करता है। यहाँ पे जो स्टूडेंट का हार्डवर्क है वो मेमोरी लेवल ऑफ टीचिंग से ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे सब कुछ टीचर कर रहा था, यहाँ पे स्टूडेंट भी कर रहा है। ठीक है, तो।